आज के क्लास में हम पढ़ेंगे कैविटेशन इन सेंट्रिफूगल पंप इसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं वैपर प्रेशर क्या होता है वैपर प्रेशर और कैविटेशन हम पहले भी एक बार पढ़ चुके हैं लेक्चर 1.44 में इसका वीडियो लेक्चर आप देख सक सकते हैं जब ऊटर को हम एकसर्ण अल्सों से हीट करते हैं यह पर एकस्टे अलसों से हीट करते हैं तो वाटर का टेंपरेचर क्या होगा इंक्रीस होगा और प्रेशर भी निक्रीज हो गया और जब वाटर का टेंप्रेचर 100 डिग्री सेंटिकेट पर पहुँच जाएगा और प्रेशर क्या रहेगा एटमासपरिक प्रेशर रहेगा 1 एटमासपर इकोल टो कितना होता है 1.013 बार तब जो वाटर है वो वैपर में कनवर्ट हो जाएगा वाटर के वो प्रेशन या बॉलिंग होने से यहाँ पे बबल्स बनते हैं वैपर बनते हैं जब यह वैपर के द्वारा लिक्वीट पे प्रेशर लगाया जाता है लिक्वीट पे क्या करता है यह प्रेशर लगाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं वैपर प्रेशर कहते हैं यह जो bubbles दीख रहे हैं, यह जब यह closed bezel पर strike करेगा, तो यह close bezel के कुछ area पर strike करेगा, और यहाँ पर क्या लगाएगा, फोर्स लगाएगा, तो हमको पता है pressure क्या होता है, force upon area equal to क्या होता है, pressure होता है, तो bubbles यह वैपर के द्वारा liquid पर लगाएगा, pressure क्या कहलाता है, वैपर pressure क होता है, वैपर में convert हो जाता है, और वहाँ पे air bubbles बनाता है, जब यह air bubbles, low pressure region से high pressure region में जाता है, तब air bubbles क्या होता है, और वो break हो जाते हैं, जैसे ही air bubbles break होते हैं, यहाँ पे बहुत ज्यादा amount में pressure rise होता है, इस high pressure के कारण क्या होता है, pump के अंदर impeller ये casing के wall में pitting action होता है, जिससे pump के wall में small small hole produce होते है, तो हमने भी देखा जब bubbles low pressure region से high pressure region में जाता है, तो bubble क्या हो जाता है, collapse हो जाता है, तोड़ जाता है, तोड़ जाता है, तो उसमें क्या होता है सौक वेव जनरेट होता है बबल्स में क्या होता है सौक वेव जनरेट होता है इसका प्रेशर क्या रहता है बहुत ज़्यादा रहता है जब बबल्स तूटते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर राइस होता है यहाँ पर saw wave generate हो रहा है इसमें क्या है यह जो bubbles है किसी solid boundary के contact में नहीं है लेकिन वहाँ पर भी क्या है sock wave generate हो रहा है जब यह bubbles जैसे कि यहाँ पर इस नीचे डे डागराम में देखतेh जब यह bubbles किसी solid wall के contact में रहते हैं isolated bubble collapse near a solid boundary माल लेते हैं जो solid boundary हो क्या है impeller और casing का wall है अब यहाँ पे भी क्या होगा bubble low pressure region से high pressure region में आएका और collapse होगा और वो break होगा जब यह bubble यहाँ पे break होता है तो यहाँ पे भी क्या होगा sock wave जनरेट होगा अब यह sock wave क्या करेगा यह जो impeller और casing का wall है उस पे भी कुछ effect करेगा sock wave के कारण क्या होगा impeller के wall में क्या होगा erosion होगा erosion होने के कारण क्या होगा जो wall का कुछ metal है वो क्या हो जाएगा तूट जाएगा जैसे कि हमको यहाँ पे डियागराम में धीक रहे है तो इस sock wave के कारण क्या होता है impeller और casing के wall में erosion होता है और erosion होने के कारण क्या होता है उस की सायता से बहार निकल जाता है इससे impeller और casing में losses होना और water का leakage होना start हो जाता है और pump क्या हो जाता है डैमेज हो जाता है यह जो फिनोमिना है इसी को हम क्या बोलते है कैविटेशन कहते हैं अब हम इसको हम इस डियाग्राम से और समझते हैं माल लेते हैं ये क्या है सम्प है यहाँ पर जो liquid है इसका temperature कितना है 30 degree centigrade है और इसका प्रेशर कितना है 0.2 बार है यह इसका ग्या है वैपर प्रेशर है अगर suction pipe का pressure 0.4 बार है और delivery pipe का pressure कितना है 6 बार है इस condition में क्या रहेगा pump में kavitation का कोई problem नहीं होगा हमको पता है suction pipe का pressure क्या रहता है low pressure रहता है और delivery pipe का pressure क्या रहता है high pressure रहता है सक्षन पाइप में एक वैक्यूम गेज लगा रहता है जो सक्षन पाइप में वाटर फ्लो हो रहा है उसके प्रेशर को मेजर करता है लो प्रेशर को मेजर करता है और जैसे ही वाटर इंपैलर से केसिंग में जाता है इसका प्रेशर क्या रहता है? बहुत ज़्यादा रहता है, atmosphere प्रेशर से ज़्यादा रहता है, यहाँ पर प्रेशर हाई रहता है, इस प्रेशर को कौन मेजर करता है, यहाँ पर प्रेशर गेज लगा रहता है, इसको हम positive प्रेशर गेज भी कहते हैं, जो हमारा atmosphere प्रेशर से ज़्यादा रहता है, जैसे ही water वाटर सक्षं 5 से इंपेलर में जाता है इंपेलर कर वाटर जो है इंपेलर से बहाँ निकल के delivery टिस्चार्ट पहुँंच जाता है तो एहां पर देख रहे हैं हम लोग वाटर को पूलो का इसा पहुत है सक्षंखंड़दूर impeller eye impeller eye से delivery pipe delivery pipe से discharge हैं तो यहाँ पे कैvitation का कोई problem नहीं होगा क्यों क्योंकि जो suction pipe है उसका pressure कहा है 0.4 बार है यह जो pressure है यह liquid का जो यहाँ पे जो liquid है जो water है जो pump में flow रहा है उसके pressure से ज़्यादा है यहाँ पे जो 0.4 बार है वो liquid के vapor pressure 0.2 बार जो की है यह क्या है लिक्विट का वैपर प्रेशर है 0.2 बार से ज़ाद है तो यहाँ पे कैविटेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं हो यहाँ पे अगर हम सक्षन पाइप को सिस्टम लेते हैं अगर सक्षन पाइप हमारा क्या है system है इसको क्या बोलने है हम लोग system तो अगर system का pressure system मतलब suction pipe का pressure vapor pressure से ज़्यादा है vapor pressure of liquid जो कि क्या है यहाँ पे 0.2 बार है और suction pipe का pressure कितना है 0.4 बार है अगर यह ज़्यादा है तो cavitation का problem नहीं होगा अगर system का pressure vapor pressure of liquid से कम हो गया या उसके equal हो गया तो cavitation का problem होगा अगर हमारा system का pressure system क्या यहाँ पे suction pipe है अगर suction pipe का pressure vapor pressure of liquid से कम हो गया मतलब 0.2 बार से कम हो गया या उसके equal हो गया तो यहाँ पे cavitation का problem होगा इस condition में क्या होगा यहाँ पे जो water है यह जब उपर जाएंगे liquid जो है जब उपर जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा bubble बनने start हो जाएगा bubble का formation होना start हो जाएगा यहाँ पे यहाँ पे water क्या होगा boiled होना start हो जाएगा boil होगा तभी यह क्या होगा bubble में convert होगा कौन से temperature में bubble बनना start हो गई है यह इसी 30 degree centigrade पर ही यह bubble बनना start हो जाएगा और यह bubble कहाँ पर जाएगा impeller में जाएगा जैसे ही यह bubble impeller में जाएगा मतलब क्या है यह suction pipe में pressure क्या है लो प्रेशर है और यहाँ पे प्रेशर क्या है हाई प्रेशर है तो जैसे ही बबल लो प्रेशर रिजन से हाई प्रेशर रिजन में इंटर करेगा वहाँ पे बबल क्या हो जाएंगे collapse हो जाएंगे collapse होने के बाद क्या होगा break हो जाएगा तो जब ये break होगे तो बहुत ज़्यादा pressure rise होगा और वहाँ पे क्या होगा sock wave generate होगा sock wave generate होगा तो ये जो impeller का wall दीख रहा है ये और ये casing का जो जो wall दीख रहा है उसमें क्या होगा erosion होगा इसका जो metal का जो parts है वो तूटना इस्टार्ट करेगा और ये parts water के साथ delivery pipe की सहता से बाहा निकल जाएगा ये तो ये जो phenomenon है इसको हम क्या बोलेंगे cavitation बोलेंगे इससे क्या होगा जो impeller और casing का जो wall है ये casing हो गया और जो impeller का जो wall है उसमें leakage हो जाएगा losses होने start हो जाएगा जिससे क्या होगा pump damage हो जाएगा तो cavitation कब होगा जब suction pipe का pressure जो है suction pipe का जो pressure है वो as than equal to vapor pressure of liquid vapor pressure of liquid तो इस condition में क्या होगा जब system का pressure प्रेशर ये suction pipe का pressure less than equal to vapor pressure of liquid रहेगा तो cavitation का problem होगा pump में यहाँ पर हमको एक pump का diagram दीख रहे है ये A, B, C, D अलग-अलग condition है water का एक condition क्या है जब water इंटर कर रहे है pump में water कहाँ पर इंटर करता है suction pipe में इंटर करता है तो point A पर जो pressure रहेगा क्या रहेगा suction pressure वे suction pressure क्या रहता है low pressure रहता है इसके बाद क्या रहा है point B point B जैसे ही यहाँ पर pressure system का जो pressure system क्या है suction pipe है उसका pressure vapor pressure of liquid से कम हो जाएगा तो वहाँ पर क्या होता है bubble formation होना start करता है तो suction pipe में जो bubbles है वो impeller में जाता है impeller में जाने के बाद वहाँ पर क्या होता है वो collapse हो जाते है bubble क्या होते है collapse हो जाते है collapse होने के बाद क्या होता है वो break हो जाता है और condense हो जाते है condense होने का मतलब क्या है जो bubbles है वो water में फिर से change हो जाते है तो यहाँ पे जब bubble collapse होंगे, break होंगे, तो वहाँ पे pressure क्या होता है, बहुत ज़्यादा rise होता है उसके बाद क्या होगा, जब यह condense होके delivery pipe में जाएगा, condense होगा मतलब क्या है, bubble जो है water में convert हो गया तो यहाँ पे से water delivery pipe के through, कहाँ पे जाएगा, discharge tank में जाएगा, delivery pipe में क्या रहता है, water को जो pressure रहता है, बहुत ज़्यादा रहता है, high pressure रहता है और point D क्या है यहां पर, point D हमारा यहां पर है, delivery pipe, जहां पर pressure क्या रहता है, बहुत ज़ादा रहता है, जब bubble formation होगा, किस condition में होता है, bubble formation, जब pressure less than रहता है, vapor pressure से, तो यहां पर क्या हो रहा है, suction pipe में bubble formation हो रहा है, जैसे ही suction pipe का pressure vapor pressure से कम हो जाएगा, वहां पे का water है, water को flow होते रहेगा, तो water किस में connect हो जाएगा, bubbles में connect हो जाएगा, जब यह bubbles impeller में जाएगा, जब यह बबस इंपेलर में जाएगा तो इंपेलर में देखो यह वैपर बबस है यह हो जा रहा है कोलाप्स हो जा रहा है कोलाप्स होने के बाद यह कोलाप्स होंगे और ब्रेक हो जाएंगे ब्रेक होने के बाद क्या होगा इसमें बहुत ज़्यादा प्रेसराइज होगा औ और यहां पर चोटे पार्टत्रे कारान ॕरुम इसके के वाल में किता हमें ऐसे से सप्वाट्र के साथ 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 से चोटे चोटे फेड़ के पार्ट से वह बहाpsy निकल जाते हैं इससे हो पर रूजन होता है इससे यहांप पर लीकेज प्रॉब्लम भी होता है जिस्से इमपेइलर को नपसान होता हैं पञभाड मटेक्व कावीटेशंटमी कौच क्वेटेशंटमी कर सकते हैं मैंने आप लोग को पताए तो कैविटेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा तो अवाइट कैविटेशन इस एंट्रिफ्यूगल पंप दी प्रेशर आप दी फ्लूइट एट आल पॉइंट्स वित इन दा पंप प्रेशर पंप के अंदर किसी भी पॉइंट पे जो प्रेशर है वो सेचुरेशन प्रेशर से ज़्यादा होना चीए मतलब वई वैपर प्रेशर से क्या होना चीए किसी भी पॉइंट पर पंप के अंदर किसी भी पॉइंट में जो प्रेशर है वो वैपर प्रेशर आप लिक्विट से ज़्यादा होना चीए तो cavitation का problem नहीं होगा दूसरा suction pipe के length को कम करके third है suction pipe और pump के inlet diameter को same रखके यह जो pressure है pump के अंदर जितने भी point पे जो pressure है वो vapor pressure of liquid से ज़्यादा होना चीज़िए यह saturation pressure से ज़्यादा होना चीज़िए उसको हम कैसे achieve कर सकते हैं जो net positive suction head available है must be greater than होना चीज़िए net positive suction head required से net positive suction head net positive suction head जो available है वो greater than होना चीज़िए किसे net positive suction head required से ज्यादा होना चीए जिससे pump के अंदर जो pressure रहेगा सभी point पे pressure क्या रहेगा vapor pressure से ज्यादा रहेगा तो मेरे ख्याल से आप लोगो काईविटेशन का कौन सेप्ट समाज में आ गया होगा पंप में जो काईविटेशन हो रहा है इसमें कुछ भी डौट है तो आप पूछ सकते हैं ओके ठाइंक यू